किशनपुर नामक एक छोटे से गांव में तीन बहनें नीता, अनीता और सुनीता अपने माँ बाबा के साथ रहती थी। उनके बाबा सोहनलाल एक कुम्हार थे और वह मिट्टी के घड़े बनाने का काम किया करते थे। उसी से ही इस परिवार का गुजारा हो रहा था। तीनों बहनें पास के सरकारी स्कूल में पढ़ने जाती थी। सुनीता और अनीता दसवीं क्लास में और नीता आठवीं में पढ़ती थी। सोहनलाल की पूरी कोशिश रहती कि वह अपनी तीनों बेटियों को किसी भी प्रकार की कमी ना होने दे, लेकिन थोड़ी सी आमदनी में यह संभव नहीं था। एक बार की बात है, बाबा कम से कम हम तीनों को पाँच सौ पाँच सौ रुपये तो दो, खाली पाँच सौ में क्या होगा?
अब क्या बताऊं बिटिया, मेरे पास तो केवल पाँच सौ रुपये हैं। अब अचानक से एक हज़ार रुपये कहाँ से लेकर आऊं?
बाबा हम अपनी मर्जी से घूमने नहीं जा रहे, स्कूल की तरफ से जा रहे हैं। सब बच्चे पैसे लेकर आएंगे, वहाँ पर अगर हमारा मन कुछ लेने का किया तो? तुम दोनों को दिखाई नहीं दे रहा? बाबा ने कहा ना कि उनके पास पाँच सौ रुपये हैं, हम पाँच सौ ही लेकर जाएंगे। और क्या ज़रूरत है वहाँ पर कुछ सामान लेने की? भला ये क्या बात है, पाँच सौ और हम तीनों बहनों के। ठीक है बाबा, पाँच सौ ही दे दो। सुनीता अपने परिवार की हालत से अच्छी तरह वाकिफ थी। वह हमेशा समझदारी दिखाया करती और दोनों बहनें भी सुनीता की बात मान लिया करती थी। तीनों बाहर आ जाती हैं। फिर सुनीता उन्हें बताती है कि बाबा के पास अगर पैसे होते तो वह दे देते। तो ठीक है, आज हम लोग अपनी गुल्लक तोड़ देते हैं। अरे हाँ, वो तो मैं भूल ही गई थी। तभी उनकी माँ वहाँ आती है। कोई ज़रूरत नहीं है गुल्लक को हाथ लगाने की, मैंने भी थोड़े पैसे जोड़े हुए हैं। ये लो पाँच सौ रुपये और बस इससे ज़्यादा कुछ मत मांगना। इन्हीं में तीनों बहनें अपना अपना देख लेना। अब तीनों बहनें खुश हो जाती हैं और अगले दिन स्कूल की ट्रिप पर शहर चली जाती हैं। यह एक एजुकेशनल ट्रिप थी जहां पर उन्हें अलग-अलग तरह की चीज़ें बनाना और उसे बेचने का हुनर सिखाना था। तभी वह एक ऐसी शॉप के सामने जाकर खड़ी होती हैं जहां पर मिट्टी के अलग-अलग चीज़ें बनाई जा रही थी। वह हैरान थी कि उनके बाबा भी तो यही काम करते हैं, पर उन्हें तो इतना कुछ बनाना नहीं आता। देखो, ये है अपने काम की चीज़। मैं तो यहीं पर रुककर देखना चाहती हूँ कि आखिर इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें कैसे बनाई जाती हैं। वैसे मैं भी हैरान हूँ, देखो तो कितनी सुंदर सुंदर चीज़ें बनाई हैं और दाम देखो कितने ज़्यादा हैं। ये देखो कितना प्यारा बर्तन है, चार सौ रुपये का। हमारे बाबा तो चार घड़े दे देते हैं चार सौ में।
तुम दोनों चुप करो और मुझे देखने दो, आखिर यह सामान बन कैसे रहा है। तीनों बहनें वहां पर खड़ी होकर चुपचाप उस सामान को बनते हुए देख रही थी। दो दिन का ट्रिप खत्म होने के बाद वे लोग गांव वापस आ जाती हैं और शहर में देखी हुई सारी चीज़ों के बारे में अपने माँ बाबा को बताने लगती हैं। बाबा, अगर आप वहाँ होते तो हैरान हो जाते। मिट्टी के इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें बनकर बिक रही थी कि पूछो मत। छोटी छोटी चीज़ के दाम सौ, दो सौ इतने थे।
सच में बेटा, ये तो कमाल हो गया। हमारे गांव में तो बस घड़े और सुराही ही बिकते हैं।
फिर ये बात आई गई हो गई। तीनों बहनों ने अपनी पढ़ाई में लग गई। दो महीने बाद एक दिन सोहनलाल घर आ रहा था कि तभी उसका एक्सीडेंट हो जाता है और उसे काफ़ी चोटें आती हैं और उसके बिस्तर पर पड़ते ही घर की आर्थिक स्थिति चरमरा जाती है। डॉक्टर तीन महीने का बेड रेस्ट बता देते हैं। अब क्या होगा, घर कैसे चलेगा, मुझे तो कोई काम भी नहीं आता। चाक पर कभी इन्होंने मुझे हाथ चलाने ही नहीं दिया। तीनों बेटियां अपनी माँ को इस तरह रोता देखकर परेशान हो जाती हैं और अपनी माँ के पास आकर बैठ जाती हैं। माँ, अगर तुम इस तरह कमज़ोर पड़ जाओगी तो कैसे चलेगा? हम मिलजुल कर कोई ना कोई काम कर लेंगे। कोई और काम क्यों करेंगे? हमारे पास है ना अपना काम। हम बाबा के चाक पर मिट्टी के तरह तरह के बर्तन बनाएंगे और उन्हें बेचेंगे। याद है ना, हम शहर में देखकर आए थे। अनीता के ऐसे बोलते ही तीनों बहनों की आंखों में चमक आ जाती है और वह मन ही मन ठान लेती हैं कि किसी भी तरह वह उन बर्तनों की तरह बर्तन बनाएंगी। फिर वह अपने बाबा से कहती हैं कि उन्हें बताते रहें कि चाक कैसे चलेगा और बर्तन कैसे बनेंगे।
तुम तीनों ने अगर ठान लिया है तो मुझे पक्की उम्मीद है कि तुम तीनों इस काम को जरूर कर लोगी।
बाबा, अगर आप हमें इस तरह ही समझाते रहेंगे तो देख लेना हम जल्द ही ये काम अच्छे से सीख जाएंगी। फिर तीनों बहनें स्कूल से आते ही मिट्टी तैयार करने में लग जाती। मिट्टी तैयार होते ही तीनों बहनें बारी बारी से बर्तन बनाने की प्रैक्टिस करती और तीनों की मेहनत और लगन से वह एक हफ्ते में ही अच्छे बर्तन बनाना सीख गई। यहाँ तक कि सुनीता ने तो सुंदर सुंदर गुड्डे गुड़िया भी चाक पर बनाने सीख लिए। तीनों बहनें उन्हें भट्टी में पका लेती हैं और फिर सुंदर सुंदर रंगों से उन्हें रंग देती हैं। अब उनके सामने जो सबसे बड़ी समस्या थी वह ये थी कि गांव के लोग ऐसी चीज़ों को नहीं खरीदते। इक्का दुक्का घड़ा बिक जाता है और घर का गुजारा हो जाता है।
देखते ही देखते पंद्रह दिन निकल जाते हैं, लेकिन गांव में कोई भी उस सामान को खरीदने नहीं आता। तीनों बहनें निराश होने लगी थी। तभी एक दिन, क्या हुआ, तुम तीनों इतनी उदास क्यों लग रही हो और आज तो तुमने मिट्टी भी तैयार नहीं की? माँ, हमने इतनी मेहनत से सारा काम किया, लेकिन यहाँ गांव में तो कोई इनको खरीद ही नहीं रहा। हाँ माँ, देखो कितने प्यारे प्यारे रंग भरकर हमने कितना सुंदर बनाया इन चीज़ों को, लेकिन किसी को पसंद ही नहीं आ रहा। मेरी प्यारी बेटियों, तुम तो जानती हो इस गांव में इतने अमीर लोग नहीं हैं। यहाँ पर खड़ा तब खरीदते हैं जब पहला टूट जाता है। पर तुम लोगों ने अगर इतनी मेहनत और हिम्मत से यह काम किया है तो तुम लोग इस तरह हार नहीं मान सकती। फिर हम लोग अपने सामान को कैसे बेचें माँ? अच्छा चलो सोचो, अगर तुम तीनों लड़के होते तो तुम इस समय क्या करती? इसमें सोचना क्या है माँ, फिर तो हम ये सारा सामान लेकर शहर बेच देते। पर तुमने ऐसा क्यों पूछा? <laughs> तुम तीनों सही सोच रही हो। जाओ शहर, ये सामान बेच दो, वहाँ पर हाट बाजार लगते हैं। मैंने सुना है ऐसे बाजारों में यह सामान हाथों हाथ निकल जाता है। तीनों बहनों की आंखों में चमक आ जाती है। फिर तीनों बहनें घास फूस इकट्ठा करती हैं और उन सब बर्तनों और खिलौनों को घास में लपेटकर उन्हें कागज़ से लपेटकर एक बड़े से डिब्बे में रख देती हैं और एक दिन सुबह सुबह बस पकड़कर शहर आती हैं और सड़क किनारे ही बेचने का सामान लगा लेती हैं। थोड़ा समय तो वहाँ पर लोग आते और खिलौनों और बर्तनों को देखते, लेकिन थोड़ी ही देर बाद धीरे धीरे लोगों की भीड़ इकट्ठा होने लगती है। हाथों से बने सुंदर सुंदर खिलौने और मिट्टी के बर्तन देखकर लोग उन सामान का मोल भाव करने लगते हैं।
यह गुड्डे और गुड़िया का जोड़ा कितने का है?
तीन सौ रुपये ले लो साहब, पक्के रंग हैं, कभी नहीं उतरेंगे, आप इन्हें धो भी सकते हैं।
महंगे बता रही हो, दो सौ लगा लो।
ठीक है साहब। दोपहर के बाद तक ही उनके काफ़ी खिलौने और बर्तन बिक जाते हैं। उनके अंदर आशा की एक किरण जाग जाती है। आज माँ बाबा कितने खुश हो जाएंगे, अच्छी आमदनी हो गई ना। अब हम लोग एक हफ्ते तक बर्तन बनाएंगे और छुट्टी वाले दिन यहाँ आकर बेचेंगे। तुम दोनों क्या कहती हो? आइडिया बुरा नहीं है। तुमने देखा, कुछ लोगों ने हमसे अलग-अलग तरह का सामान दिखाने की बात की, हम लोग उन्हें भी बनाने की कोशिश करेंगे। चलो अब काफ़ी देर हो गई है, गांव भी तो पहुंचना है, सारा सामान समेट लेते हैं। फिर तीनों बहनें बचे हुए सामान को एहतियात से पैक करने लगती हैं और बस पकड़कर वापस गांव आ जाती हैं। आते आते उन्हें काफ़ी देर हो जाती है। उनकी माँ चिंता में घर के बाहर इधर से उधर डोल रही थी। जैसे ही वे तीनों को आता दिखाई देती है, उनकी सांस में सांस आती है।
तुम लोगों को मैंने शहर तो भेज दिया, लेकिन मेरे दिल में सुबह से थक थक हो रही थी। अब तीनों को देखकर शांति आई। आओ अंदर आओ, मैं पानी लेकर आती हूँ। तीनों बहनें पानी पीने के बाद पूरे दिन की दिनचर्या अपने माँ बाबा को बताने लगती हैं।
क्या सचमुच में? मुझे तो अपने कानों पर यकीन ही नहीं हो रहा, तुम लोगों ने तीन हज़ार का काम किया है।
हाँ बाबा, पहले तो सब लोग आते जाते इधर से उधर सामान देख रहे थे। दोपहर के बाद थोड़ा बहुत सामान बिकना शुरू हुआ, पर अब लोगों को पता चल जाएगा अगर हम लोग वहीं पर ही अपना सामान बेचेंगे तो। तीनों बहनें थक कर चूर हो चुकी थी। उन्हें बिस्तर में पड़ने के बाद इतनी गहरी नींद आई कि सुबह उनकी माँ उन्हें आवाज़ देकर उठा रही थी। अरे उठ जाओ तुम तीनों, स्कूल के लिए देर हो रही है। तीनों बहनें आंख मलते हुए खड़ी होती हैं। स्कूल से आने के बाद तीनों बहनें मिट्टी तैयार करने लगती हैं और फिर बारी बारी से अपनी पसंद की चीज़ें बनाने लगती हैं। उनकी मेहनत और लगन देखकर सोहनलाल और उसकी पत्नी दोनों बहुत खुश होते हैं। पूरा हफ्ता तीनों लड़कियां मेहनत से अलग अलग तरह के खिलौने और बर्तन बनाती हैं, उन्हें भट्टी में तपाती हैं और फिर उनमें सुंदर सुंदर रंग भरती हैं। इस बार उन्होंने कुछ और तरह के बर्तन भी बनाए थे जिनमें खाना बनाया जाता है। उनकी माँ उनके साथ मिलकर सारे बर्तनों की पैकिंग करती है और फिर तीनों छुट्टी वाले दिन उसी जगह पर जाकर अपना सामान बेचने लगती हैं। देखते ही देखते उनका काफ़ी सामान बिक जाता है। अब तीनों बहनें बहुत खुश थी। आमदनी भी आज पहले से ज़्यादा हुई थी। इसी तरह उनका काम चल पड़ता है। तीन महीने भी बीत जाते हैं। सोहनलाल भी पूरी तरह ठीक हो जाता है। अब सारा परिवार मिलकर मिट्टी के बर्तन, खिलौने और अन्य तरीके के सामान बनाने लगते हैं। धीरे धीरे समय बीतता है। उसी के साथ तीनों बहनों की लोकप्रियता भी बढ़ने लगती है। कुछ मीडिया वाले भी उन लोगों के पास आकर उनकी फोटो खींचते हैं और अखबार में निकाल देते हैं। फिर एक दिन महिला सशक्तिकरण वाले लोग उनके पास आते हैं और उन्हें बताते हैं कि उनके काम की लोकप्रियता की वजह से उन तीनों बहनों को सरकार की तरफ से इनाम दिया जाएगा। ये सुनकर सोहनलाल और उसकी पत्नी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वे अपनी तीनों बेटियों को गले लगा लेते हैं और फिर एक दिन वह भी आता है जब तीनों बहनों को सरकार की तरफ से इनाम मिलता है। इस तरह मेहनत, लगन और समझदारी से तीनों बहनों की सफलता नई ऊंचाइयां छूने लगती हैं।
ये लो सब्जी की लिस्ट। और अम्मा ने खासकर कहा है कि गोल वाले बैंगन लेकर आ जाना, उन्हें बैंगन का भरता खाना है। पिछली बार भी उन्होंने बैंगन मंगाए थे, आप भूल गए थे, पर इस बार याद से बैंगन ले आना।
अरे भाई, एक सेकंड के अंदर तुमने इतनी बार बैंगन बैंगन बोल दिया है कि अब तो मैं उसे भूल ही नहीं सकता। ये अम्मा भी ना, पता नहीं इन्हें बैंगन का भरता इतना क्यों पसंद है।
सुरेश सामान की लिस्ट लेकर बाजार चला जाता है और थैला भरकर सब्जी खरीद लाता है। हे भगवान, इतना याद दिलाने के बाद भी आप बैंगन लाना भूल गए। अब अम्मा मुझे सुना सुना कर मार डालेंगी। उन्हें तो लगेगा कि मैंने जानबूझकर आपको नहीं बताया।
ये लो, मैं भी यही सोच रहा था रास्ते भर कि कौन सी ऐसी सब्जी है जिसे मैं भूल गया। अच्छा तुम एक काम करो, आ, ये सामान देखो, मैं भागकर बैंगन खरीद लाता हूँ।
सुरेश वापस बाजार की तरफ चल देता है। अंधेरा हो चुका था, तभी उसे एक आदमी अपनी रेहड़ी को लाते हुए दिखाई देता है। उसकी रेहड़ी पर केवल दो बैंगन रखे थे।
अरे भाई, बैंगन कैसे दिए?
अरे बाबूजी, सारे बैंगन बिक गए हैं, बस ये दो बचे हैं। इनका क्या मोल भाव करना, बीस रुपए में ले जाओ।
ये लो भैया, बीस रुपये पकड़ो और ये दोनों बैंगन दे दो। अगर आज बैंगन घर नहीं पहुंचे तो मेरी माँ तो मेरा बैंगन का भरता बनाकर खा जाएगी।
सब्जी वाला हंसते हुए वो दोनों बैंगन सुरेश को पकड़ा देता है। घर आने पर वो बैंगन रूपा को दे देता है। अरे देख लिया तेरा प्यार सुरेश, सारी सब्जी याद रहती है तुझे, बस बैंगन याद नहीं रहते। हाँ
अरे अम्मा, तुम्हें पता है ना कि बैंगन की सब्जी मुझे इतनी खास पसंद नहीं है। तुम्हें न जाने सब्जी में ऐसा क्या मिलता है।
हाँ हाँ, अब तो तू ऐसा ही बोलेगा। रूपा, अरे ओ रूपा, अब रात हो गई है, अभी रहने दे। कल सुबह तू मेरे लिए चटपटा सा बैंगन का भरता बना देना, ठीक है? ठीक है अम्मा। अगले दिन सुबह।
देखो भाई, मेरे ऑफिस के लिए तुम टिफिन में कुछ और बनाकर दे देना। भगवान के वास्ते वो बैंगन का भरता तो बिल्कुल मत देना, अम्मा के लिए दोपहर में बना देना।
हाँ हाँ, सबको बस यही लगता है कि इस घर में सबसे ज्यादा फ्री मैं ही हूँ। अभी कुछ बनाऊंगी, दोपहर में कुछ और बनाऊंगी।
अच्छा तो तुम एक काम करो, दोनों सास बहू बैठकर बैंगन का भरता खाओ, मैं ऑफिस में ही कुछ मंगाकर खा लूंगा।
ऐसा बोलकर सुरेश ऑफिस के काम के लिए निकल जाता है और रूपा घर का काम खत्म कर किचन में आकर बैंगन का भरता बनाने की तैयारी करती है। एक बड़ा गोल वाला बैंगन लेती है और उस पर तेल लगाकर उसे चूल्हे पर रख देती है।
अरे मार डाला, मार डाला, कैसे लोग हैं, सोने भी नहीं देते। अरे गरम आग पर बैठा दिया मुझे।
बैंगन को उछलता हुआ देखकर रूपा डरकर किचन से बाहर निकल आती है। बैंगन अपने आप को आग से हटाकर ठंडे पानी में डाल देता है। तभी रूपा डरते डरते रसोई में आती है।
अब वहां पर खड़े खड़े क्या देख रही हो? मैं ठंडे पानी में ठंड से कांप रहा हूं, मुझे निकालकर किसी कपड़े से पोंछ तो दो।
भूत, भूत, ये, ये बैंगन नहीं, ये तो भूत है।
अरे जरा आंखें खोल कर देखो, मैं बैंगन ही हूँ, कोई भूत नहीं हूँ। ठंड के मारे अकड़ गया हूँ, जरा मुझे कपड़े में डाल दो।
रूपा रसोई से भागने को हो ही रही थी, तभी वो बैगन उससे रिक्वेस्ट करता है कि वो गलती से ज्यादा ठंडे पानी में गिर गया है, उसे बाहर निकाल ले। रूपा डरते डरते उस बैंगन को बाहर निकालकर कपड़े से पोंछ देती है।
हाँ, शुक्र है, अब मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ। तुमने भी गजब कर दिया। आओ देखा ना ताओ, तेल लगाकर मुझे चूल्हे पर रख दिया है।
इसमें मेरी क्या गलती है? मुझे थोड़ी पता था कि तुम बोलने वाले बैंगन हो।
बोलने वाला नहीं, मैं एक जादुई बैंगन हूँ और मैं सब कुछ कर सकता हूँ। बताओ तुम्हें कौन सा काम करवाना है?
फिलहाल तो दोपहर के खाने का समय हो गया है। अगर आज अम्मा को बैंगन का भरता ना मिला तो मेरा भरता बना देंगी।
बस इतनी सी बात, तो ये लो।
जादुई बैंगन अपने हरे डंठल को इधर-उधर हिलाता है। रूपा देखती है कि रसोई में तरह-तरह का खाना बना रखा हुआ है, जिसमें बैंगन का भरता भी है। तभी अम्मा रसोई में आती है। अरे रूपा, क्या कोई मेहमान आने वाला है? तूने तो मुझे बताया ही नहीं। इतना सारा खाना और वो भी इतना स्वादिष्ट, लाजवाब। नहीं नहीं अम्मा, मेहमान तो कोई नहीं आ रहा। बस ये तो इस जादुई बैंगन ने अपना जादू दिखाने के लिए रख दिया है। जादुई बैंगन? अरे तेरा दिमाग तो ठीक है। अरे ये जादू की कहानियां तो मेरे बचपन में मेरी दादी और नानी सुनाया करती थी। आज कहाँ जादू रह गया है। आज तो टीवी चलता है, फोन चलता है, जादू थोड़े चलता है।
अरे अम्मा, जादू भी चलता है। जरा ऐनक को सही करके अपनी नाक पर तो बिठाओ। सही से देखो, मैं जादुई बैंगन हूँ।
बैंगन की आवाज सुनकर अम्मा अपना चश्मा ठीक कर बैंगन की तरफ देखती हैं और उछल पड़ती हैं।
क्या हुआ अम्मा, तुम तो चौंक गई। देख लिया, अब भी जादू चलता है। <laughs>
ये भगवान, ये मेरी आंखें क्या देख रही हैं? ये तो सचमुच में जादुई बैंगन है। कैसे पटर पटर बोल रहा है।
अम्मा, बोल ही नहीं रहा हूं, बल्कि इतना स्वादिष्ट खाना भी लगा दिया है। जरा खाकर तो बताओ।
रूपा और अम्मा खाना खाने बैठ जाते हैं। खाना इतना लाजवाब था कि वो दोनों भूख से ज्यादा ही खा लेती हैं।
हे भगवान, इतना सारा खाना खा गई हूँ कि पेट भी फटने को हो रहा है। अम्मा, बिल्कुल सही कह रही हो, मेरी भी ऐसी ही हालत हो रही है।
अरे मेरे होते हुए परेशान होने की जरूरत नहीं है, वो खाना तो मैं अभी छूमंतर कर देता हूँ।
थोड़ी ही देर में वो दोनों अपने आप को पहले जैसा महसूस करती हैं। अच्छा, तो तू जादुई बैंगन है, ये तो मैंने देख लिया। अ, लेकिन इस खाना वाना बनाने के अलावा और क्या जादू जानता है?
अम्मा, आप बताओ, आप कौन सा जादू देखना चाहती हैं?
मेरे गांव में बड़ा सा हिंडोला लगा करता था झूलने के लिए, मुझे वो बहुत पसंद है। लेकिन जब से शहर में आई हूँ, यहाँ ना जाने कैसे कैसे झूले होते हैं, बस वही नहीं मिलता। मेरी बड़ी इच्छा है मरने से पहले एक बार उस झूले पर झूल लूं। हाँ।
बस इतनी सी बात। चलो ठीक है, आप अपनी आंखें बंद करो।
अब अम्मा जैसे ही अपनी आंखें बंद करती हैं, अपने आप को हिंडोले पर पाती हैं। जी भर कर झूलने के बाद अम्मा खुश हो जाती हैं और बैंगन से कहती हैं कि वापस घर चलो। शाम को जब सुरेश घर आता है तो बड़ा परेशान था। क्या हुआ? इतना परेशान क्यों लग रहे हो? तबीयत तो ठीक है ना?
हाँ, तबीयत को तो कुछ नहीं हुआ है, बस आज ऑफिस में बहुत इंपॉर्टेंट फाइल गुम हो गई है। अगर वो कल सुबह तक मुझे नहीं मिली तो मेरी नौकरी चली जाएगी। ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने जानबूझकर उस फाइल को गुम कर दिया।
भगवान न करे आप पर कोई मुसीबत आए। सुरेश परेशान होकर इधर से उधर घूम रहा था। रूपा चाय बनाकर ले आती है। तभी उसे अचानक जादुई बैंगन की याद आती है और वो सुरेश से कहती है, आप बिल्कुल चिंता मत करो, मैं अभी जादुई बैंगन से पूछकर बताती हूँ कि आपकी फाइल कहाँ पर है।
देखो रूपा, यह मजाक का समय नहीं है। कौन सा जादुई बैंगन?
तभी रसोई में से बैंगन उछलता उछलता ड्राइंग रूम में आ जाता है और सुरेश से कहता है,
क्या बात है दोस्त, अपने हाथों से मुझे देखभाल कर घर लेकर आए और भूल गए। चलो वो सब तो हम बाद में बैठकर बात करेंगे। अच्छा, तो तुम्हारी परेशानी ये है कि तुम्हारी इंपॉर्टेंट फाइल गुम हो गई है। तुम्हारा अंदाजा बिल्कुल सही है। तुम्हारा ही दोस्त किशोर ने वो फाइल उठाकर अपनी ऑफिस की टेबल की ड्रॉ में रखी हुई है। किशोर ने? मैं तो उसे अपना अच्छा दोस्त मानता हूं। आखिर उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया?
क्योंकि उसे पता था कि फ़ाइल के दिखाने के बाद तुम्हारी प्रमोशन पक्की है, जबकि उसकी अभी प्रमोशन दूर दूर तक भी नहीं है। खैर, तुम इन सब बातों को छोड़ो। कल सुबह जब तुम ऑफ़िस जाओगे, वो फ़ाइल तुम्हें अपनी टेबल पर मिलेगी। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद दोस्त, तुम्हारी वजह से मेरी नौकरी बच गई। धन्यवाद देने की ज़रूरत नहीं है, ये तो मेरा काम है, जिसमें मुझे बहुत मज़ा आता है। वैसे बड़ी हैरानी की बात है, उस दुकान वाले के पास में दो ही बैंगन थे, उन्हें मैं ले आया। उसमें से एक जादुई बैंगन है, लगता है मेरी किस्मत बहुत अच्छी है। हाँ, मुझे भी लगता है तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी है, क्योंकि मैं पूरा टाइम उस दिन सबके हाथों में आने से खुद को बचाता रहा और आखिर में देखो तुम्हारे हाथों में आ ही गया।
चलो भाई, अब तो हाथ मुंह धो लो, आपकी फाइल का मामला तो सुलझ गया है ना? सब लोग खाना खाने बैठ जाते हैं। जादुई बैंगन वहीं सोफे पर आराम से बैठा हुआ था। इस बैंगन को देखकर तो सचमुच मुझे बड़ी हैरानी हो रही है। जादुई बैंगन, वो भी हमारे घर। पर सुरेश बेटा, मैं सोच रही थी अगर जादू देखना ही है तो क्यों ना आज उन सब गरीब बच्चों की मदद करें जिनके पास उनकी जरूरत की चीजें भी नहीं हैं।
अरे वाह माँ, तुमने तो बड़ा अच्छा सोचा। मैं भी यही सोच रहा था कि खाली बैठे बैठे मैं क्या करूँ। हाँ अम्मा, ये सही रहेगा। परसों तुम्हारा जन्मदिन भी है। तुम्हारे जन्मदिन के उपलक्ष्य में हम गरीबों की मदद कर देते हैं। देखो भाई, मुझे तो कोई आपत्ति नहीं है, पर मैं ज़्यादा दिन एक जगह पर नहीं रह सकता। मैं एक हफ़्ते तक यहाँ रुकूँगा। जो काम करवाना है इस एक हफ़्ते के बीच में ही करवा लो।
अच्छा, ऐसी बात है, तुम सिर्फ एक हफ्ते के लिए हमारे पास हो, फिर उसके बाद कहाँ चले जाओगे?
मैं जादुई बैंगन हूँ। मैं उन्हीं लोगों के पास अपने आप पहुँच जाता हूँ जिन्हें मेरी ज़रूरत होती है।
अगले दिन सुबह सुरेश जब अपने ऑफिस जाता है तो उसे फाइल अपनी टेबल पर ही मिलती है। वो अपने बॉस को सारी फाइल दिखाने के बाद प्रमोशन पा जाता है। घर आने पर वो बहुत खुश था और अगले दिन वो जादुई बैंगन की मदद से अपनी माँ के जन्मदिन पर सभी बच्चों को अच्छे-अच्छे उपहार गिफ्ट देता है और बहुत सारे जरूरतमंद लोगों की मदद करता है। जादुई बैंगन भी कुछ दिन सुरेश के यहाँ रहने के बाद अपने आप एक रात वहां से गायब हो किसी और दूसरे जरूरतमंद के पास चला जाता है।